सफलता और विफलता आपके जीवन में आने वाले धन की मात्रा में नहीं होती। सफलता और विफलता उस पहचान पर निर्भर नहीं है, जो आप दुनिया में पा रहे हैं। आप जीवन में सफल हैं अगर आप जानते हैं कि नर्क में से भी खुशी से कैसे गुज़रें मंदी नर्क नहीं है मैं जानता हूँ कि इसमें कुछ हद तक ग्लोबल वार्मिंग भी शामिल है मगर वो नर्क जितना गर्म नहीं है अब तक नहीं वो बिल्कुल भी बुरा नहीं है वो बहुत अच्छा है मुझे विश्वास है कि आप कम भोजन, छोटे घर, छोटी कार से काम चला सकते हैं या पैदल चलना बहुत अच्छा है आप जानते हैं पैदल चलना सेहत के लिए बहुत अच्छा है क्या आप जानते हैं कोईबिटूर में कोई आदमी जो हाली में 100 साल का हुआ मैं उनसे मिला नहीं मैंने एक महीने पहले ही अकपार में पढ़ा था तब उनका सौवा जनम दिन था उनसे पूछा गया आपकी सेहत और तंदुरुस्ती का राज क्या है क्यूंकि वो अब भी मजबूत और स्वस्थ है वो बोले मैं एक वाक किंग हूँ आप जानते हैं उन्होंने वाकिंग में एक हाइफन लगाया और कहा मैं एक वाक किंग हूँ क्यूंकि मैं हर दिन पैदल चलता हूँ सौ साल का हूँ मैं अब भी चलता हूँ तो आपकी विफलता आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छी हो सकती है अपनी ही सेहत के खिलाफ न हो आप जानते हैं सतुमाव कंजी और पैदल चलना स्वास्त का सटीक नुस्खा है विफलता जैसी कोई चीज नहीं है विफलता एक विचार है क्योंकि सफलता भी एक मूर्खता पूर्ण विचार है यह आपका विचार है कि सफलता क्या है और विफलता क्या है है न दुनिया को बदलने की कोशिश करने की बजाए अपना विचार बदलिए क्या ये आसान नहीं आप सिर्फ सफलता और विफलता का अपना विचार बदल दें सब कुछ बढ़िया है है ना अगर आप सड़क पर एक बिखारी होते आज आप किसी रेस्टरॉंट में जाकर एक मसाला दोसा खाकर दस रुपे का बिल दे पाते तो ये आपकी सफलता का चरम शिखर होता है की ने? तो आप सामाजिक हालातों में फस गए है और ये आपका विचार भी नहीं है मैं आपको इसका श्रेक क्यूं दे रहा हूँ? ये सफलता के बारे में किसी और का विचार है है ना? किसी और के विचार का दास मत बनिए कम से कम अपना विचार रखिए आपके पास अपना कोई विचार नहीं है खुद को धोगा मत दीजे हर खयाल, हर विचार, हर भावना, हर मूल्य जो आपके पास है आपने कहीं और से उठाया है और वो अंदर से आपको नियंत्रित करता है वो अंदर से आपको चलाता है आपके धर्म, आपके समाज, आपकी संस्कृती ने आपको ये मानने के लिए प्रशिक्षित किया है कि यही वो है तो पहले, पहली और महत्वपूर्ण सफलता ये है कि आप किसी और के विचार के दास नहीं है ये सफलता है जीवन के हालात जो भी हो आप जीवित हैं, मतलब आप सफल हैं, है न? नहीं? देखते हैं कि आप सफल हैं या नहीं? ये सफलता है, आप जीवित हैं आप जीवन का मूल्य नहीं जानते आप शेर मार्केट का रोना रो रहे हैं आप जीवन का महत्व नहीं जानते क्यूंकि ग्राफ उपर नीचे जा रहा है आप मरना चाहते हैं? नई नई, मगर मेरा बहुत नुकसान हो गया. ऐसी कोई चीज नहीं होती. ये सब सामाजिक चीजें हैं. ये अस्तित्व की चीजें नहीं हैं. हमने समाज अपनी खुशाली के लिए बनाया है. हमारी जान लेने के लिए नहीं. हाँ? आपने अपना परिवार, अपना सामाजिक धान चाया और हर दूसरी चीज अपनी खुशाली के लिए बनायी है. अपनी जान लेने के लिए नहीं, है ना? अब हर कमबक्त चीज आपकी जान ले सकती है. उन चीजों को जिन्हें आप बनाते हैं, चीजें जो इनसान बनाता है, अपने जीवन से बड़ा मत बनाईए. वो ही आपके कश्ट का कारण है. कर दो दो ही सकता है.